नमस्कार, इंजिनियर राजीवतावडे चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम इंस्टन ढूकला बनाएंगे ढूकले के लिए हमने दो कटोरी मेशन लिया हुआ है आधा कटोरी चावल का आटा, आधा कटोरी बारिक सुजी लियो है यह सब हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह से इस मिश्रण में अब हम एक हरी मिर्च, आधा इंच अद्रप और करी पत्ता ख्रश किया हुआ है इसमें मिक्स करेंगे इसके बाद देड़्स, चमश्चकर और हल्दी स्वादा नुसर डालेंगे और मिक्स करेंगे तिन टेवल स्पून तेल लिया हुआ है वो इसमें एड़ करेंगे और मिक्स कर लेंगे कटा हुआ बारिक धनिया डालेंगे और इसके बाद में हम एक कटोरी इसमें दखी डालेंगे यह सब हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है बैटर बहुत ही ठीक है इसके लिए हम थोड़ा पानी डालेंगे और फिर से मिक्स कर लेंगे एक गंटा हो चुका है अब हम इसमें स्वादा नुसार नमक डालेंगे और मिक्स कर लेंगे और मैंने कुकर गरम करने रखा हुआ है पानी डाल के और स्टैंड रखे आधा चमच से भी कम सैट्रिक एसिड लिया है वह हम पानी में मिक्स करके लेंगे पानी एक चमच ही लिया है सैट्रिक एसिड को निम्बू फूल भी कहते हैं सैट्रिक एसिड के दानी पानी में डालूट हो चुके है वह पानी हम बैटर में डालेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आधा चमच बेकिंग पाउडर आधा चमच बेकिंग सोडा लिया है वह बैटर में डालेंगे और अच्छी तरह एक ही डायरेक्शन में मिलाएंगे बैटर फूलने लगा है और अब हम ये बैटर ग्रिस किये हुए डबे में डालेंगे कुकर में पानी गरम हो चुका है ये हुआ पैटर वाला डिबा हम उसमें रखेंगे सिटी निकालके कुकर का ढकन हमने लगाया है अब हम 30 से 35 मिनिट तक इसे स्टीम करेंगे और फिर हमारा ढूकला तयार हो जाएगा 35 मिनिट हो चुके है अब हम गैस ओफ करेंगे और 2-3 मिनिट बाद ही हम ढकन खोल के ढूकला कैसा बना है और देखेंगे डोकले पर डालने के लिए हम तड़के वाला पानी बनाएंगे दो चमज तेल गरम करने रखा है उसमें राई डालेंगे परी पत्ता डालेंगे परी मीज डालेंगे नमक डालेंगे एक चमज शक्र डालेंगे और आधा पतोरी पानी डालेंगे तड़की का पानी हम ढूखले पे डालेंगे ढूखला चटनी के साथ अब सौर करेंगे ढूखला चटनी और सौस के साथ सौर किया है डूखला बहुती स्वादिष्ट बना है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद